इंसान का चाल चलन उसके व्यक्तित्व को निखारता है। लोग भी उसके चाल चलन को देखकर उसकी रिस्पेक्ट करते हैं, उसको मान सम्मान देते हैं। लेकिन दोस्तों, चाल चलन अगर गलत हो जाए तो सारी दुनिया थूकने लगती है, सारी दुनिया कोसने लगती है। इसी से संबंधित आज की घटना है। एक चाची को हो जाता है अपने भतीजे से प्यार। चाची 25 साल की है, भतीजा 22 साल का है। और फिर उसके बाद चाची का मन भर जाता है और फिर उस भतीजे को खेतों में बुलाकर उसकी कर देती है हत्या। दोस्तों, आखिर ऐसा क्या हुआ? इस घटना के पीछे की सच्चाई को जानने के लिए आप हमारे वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। नमस्कार, मैं हूं सुदेश कुमार और तिरछी बात पलवल चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, यह घटना है Ayodhya Ke Radholi की। Ayodhya Ke Radholi में गीता यादव नाम की एक औरत रहा करती थी, जिसकी उम्र थी 26 साल। उसकी शादी हो चुकी थी और अपने वह ससुराल में रहा करती थी। उसके ससुराल में उसी के पड़ोस में उसका एक सगा भतीजा था जिसका नाम था अनिल। वह उनके घर भी आ जाया करता था। अनिल की उम्र थी 22 साल और वह उनके घर गीता यादव से मिलने के लिए भी आ जाया करता था। इसी मिलने जुलने में दोनों को एक दूसरे से प्यार हो जाता है और अब गीता यादव अनिल को ही चारों तरफ फिजाओं में, हवाओं में, लताओं में, पताओं में देखने लगती है, यानी कि उससे प्यार हो जाता है। अब अनिल और गीता यादव दोनों एक दूसरे से बेइंतहा प्यार करने लगते हैं। घर वालों को किसी को भी इस बात के बारे में अभी पता नहीं था। समय गुजर रहा होता है, धीरे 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 सात आठ महीने गुजर जाते हैं और सात आठ महीने गुजरने के बाद अब गीता यादव का मन अनिल से भर जाता है। अब गीता यादव किसी दूसरे लड़के को तलाश करने लगती है। तभी उसे उसी गांव में एक दूसरा लड़का मिल जाता है और अब वो उसके साथ प्रेम प्रसंग बनाने लगती है और इस बात की अभी तक घर वालों को खबर नहीं थी। लेकिन दोस्तों, अनिल को यह बात पसंद नहीं थी कि उसकी चाची किसी दूसरे के साथ घूमे। अनिल सोचता था कि मैं ही इससे शादी करूंगा, मैं इसके साथ जीवन गुजारूंगा, मैं इसके साथ रहूंगा। लेकिन उसकी चाची जिसका नाम था गीता यादव, वह उसको धमका दिया करती थी कि मैं अब तुम्हारे साथ नहीं रहूंगी, मुझे मेरा नया प्रेमी मिल गया है। इस तरह से मामला चल रहा होता है दोस्तों। तभी जो अनिल होता है वह ज़्यादा तंगी करने लगता है गीता यादव से कि अगर तुम उसके साथ जाओगी तो मैं तुम्हारी ये सारी कहानी घर वालों के सामने और पूरे गांव के सामने खोल दूंगा। अब गीता यादव परेशान हो जाती है कि मेरी बेइज्जती हो जाएगी और यह सारी घटना गांव वालों के सामने और मेरे घर वालों के सामने बता देगा। तभी दोस्तों क्या होता है, गीता यादव अपने नए प्रेमी जिसका नाम होता है प्रदीप, उससे बात करती है और उससे कहती है कि यह मेरा जो भतीजा है जिसका नाम अनिल है, यह हमारे प्यार के बीच में आ रहा है और यह कह रहा है कि मैं तुम्हारी प्रेम कहानी के बारे में पूरे गांव को और घर वालों को बता दूंगा। इसको रास्ते से हटाना पड़ेगा वरना हमारा भांडा फूट जाएगा और लोग हमारे ऊपर थूकेंगे। दोस्तों उसका जो नया प्रेमी होता है दोस्तों उसका जो नया प्रेमी होता है प्रदीप, वह तैयार हो जाता है और फिर उन दोनों के बीच में चलती है अनिल की मौत की प्लानिंग। अनिल की मौत की प्लानिंग अनिल की मौत की प्लानिंग पूरी कर ली जाती है। फिर एक दिन गीता यादव अपने खेतों पर गई थी ज्वार लेने के लिए और वहां से वहां से अनिल के पास फोन करती है कि मुझे तुमसे मिलना है, मैं, मैं खेतों में हूं, अकेली हूं। दोस्तों अनिल खुश हो जाता है कि शायद गीता यादव को अपनी गलती पर अफसोस हो गया है, वह मुझी से प्यार करेगी, कहीं और नहीं जाएगी। अनिल दौड़ा दौड़ा हुआ खेतों की तरफ जाता है, वहां जाकर गीता यादव से मिलने लगता है, प्यार की बातें करने लगता है। तभी पीछे से गीता यादव का जो नया प्रेमी था प्रदीप, वह तीन लड़कों को अपने साथ लेकर आता है और पीछे से उस अनिल के हाथ पैर पकड़ लेता है।
उसके बाद क्या होता है दोस्तों, उसके बाद गीता यादव नीचे पड़ी हुई खुरपी को उठाती है और खुरपी से अपने भतीजे अनिल के चेहरे पर वार करने लगती है, उसकी गर्दन पर वार करने लगती है। देखते ही देखते उसका भतीजा अनिल तड़प तड़प कर मर जाता है और उसके बाद जो गीता यादव होती है वह अपने घर आ जाती है और उसका जो नया प्रेमी था वह तीन लोगों के साथ आया था, वह भी अपने घर चला जाता है। गांव वालों को डेड बॉडी का पता चलता है, पुलिस को बुलाया जाता है, पुलिस आती है, मामले की छानबीन करती है और पुलिस को कोई क्लू नहीं मिलता है कि आखिर किसने इसको मार दिया। फिर उसके बाद पुलिस क्या करती है, अनिल की कॉल डिटेल्स चेक करती है तो पता लगता है कि अनिल ज़्यादा से ज़्यादा बातें गीता यादव से किया करता है। तो पुलिस गीता यादव को अरेस्ट कर लेती है। पुलिस गीता यादव को पूछताछ के लिए उठा लेती है और उससे सख्ती से पूछताछ करती है। तो गीता यादव गीता यादव थोड़ी देर में टूट जाती है और सारी घटना बताती है कि यह हमारे प्यार के बीच में आ रहा था, आड़े आ रहा था, रोड़ा बन रहा था, इसलिए मैंने अपने नए प्रेमी के साथ मिलकर इसको जान से मार डाला। दोस्तों, पुलिस उसको अरेस्ट कर लेती है, उसके ऊपर केस दर्ज किया जाता है, उसको जेल में भेज दिया जाता है और मुकदमा चलाया जाता है। तो आप क्या कहना चाहते हो ऐसी औरत के बारे में? एक से मन नहीं भरा, पहले अपने पति के घर आई, पति से मन नहीं भरा, फिर भतीजे से नैन मिलाए, भतीजे से भी मन नहीं भरा तो फिर दूसरे आदमी से नैन मिलाए, फिर गांव में दूसरे आदमी से नैन मिला लिए। दोस्तों, ऐसी औरत के बारे में आप क्या कहना चाहते हो? क्या यहाँ पे इस गीता यादव की ही गलती है या फिर इसके भतीजे की भी गलती थी अनिल की? किसकी गलती आपको यहाँ पे लगती है? पुलिस ने गीता यादव को और उसका जो नया प्रेमी था उसके साथ जो और दोस्त थे उनको अरेस्ट कर लिया, उनको जेल भेज दिया। तो दोस्तों, आप जो भी कुछ कहना चाहते हो इस घटना के बारे में आप अपनी राय लिख सकते हैं। बहुत सारे लोग ये कहते हैं हमें प्यार हो गया, हमें ये हो गया, फलाना हो गया, ढिमका हो गया। ये प्यार व्यार का कुछ मैटर नहीं होता है, ये सिर्फ और सिर्फ टाइम पास करते हैं लोग, आपकी भावनाओं के साथ खेलते हैं और अपना फ़ायदा उठाते हैं। ये प्यार का नाम है आज के ज़माने में। वो प्यार तो बहुत दूर की बात है जिसके लिए खुद जान दे दिया करते थे, लेकिन आज के ज़माने में प्यार के अंदर जान देते नहीं हैं, जान ले लेते हैं। दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो में जल्दी फिर से लेकर आऊँगा किसी सच्ची घटना के ऊपर। तब तक आप खुश रहें, सावधान रहें, रिश्तों की अहमियत को समझें। जय हिंद, जय भारत।